Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। SSC CHSL 2022 के एग्जाम में जो है सरकारी योजना एंड स्कीम से रिलेटेड क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में आ रहा है। तो जितने भी नेक्स्ट शिफ्ट वाले हैं उनको जो है वो ये टॉपिक को अच्छे से कवर करके जाना है। मैंने भी आप लोगों के लिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस इस वीडियो में लिया है, ओके, और इसको भी आपको अच्छे से रिवाइज करके जाना है। दो दिन के एग्जाम में इस टॉपिक से हर एक शिफ्ट में क्वेश्चन आया है, ओके। तो चलिए इंपॉर्टेंट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस देखते हैं। आने वाले शिफ्ट में आपको डेफिनेटली यहाँ से हेल्प मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना। ओके, प्रधानमंत्री आवास योजना ये कब लॉन्च हुआ था? तो 25 जून 2015 को लॉन्च हुआ था। तो एग्जाम में क्वेश्चन अगर आ जाए कि प्रधानमंत्री आवास योजना ये कब लॉन्च हुआ, तो 25 जून 2015 को लॉन्च हुआ था। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना ये कब लॉन्च हुआ? तो ये मार्च 2020 में लॉन्च हुआ था, 26 मार्च 2020 को। ओके, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, prime minister's food security scheme for the poor is a food security welfare scheme announced by the government of India on March 26, 2020 during COVID 19 pandemic in India. Okay, तो कोविड नाइन्टीन महामारी के दौरान जो है 26 मार्च 2020 को भारत सरकार द्वारा जो है ये लॉन्च किया गया था प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। नेक्स्ट है under which scheme an overdraft facility up to rupees ten thousand is available to eligible account holder. Okay, तो ये किस स्कीम के तहत ये चीज जो है मुहैया कराया गया, किस योजना के तहत दस हजार रुपये तक की ओवरड्राफ्ट सुविधा उपलब्ध है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा प्रधानमंत्री जन धन योजना। ओके, प्रधानमंत्री जन धन योजना यहाँ पर राइट आंसर है। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ये कब लॉन्च हुआ? प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना तो ये लॉन्च हुआ था 16 जुलाई 2015 को। तो ये आप याद रखेंगे, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना ये लॉन्च हुआ है 16 जुलाई 2015 को। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना ये कब लॉन्च हुआ? 9 मई 2015 को लॉन्च हुआ। ओके, 9 मई 2015। प्रधानमंत्री जन धन योजना, प्रधानमंत्री जन धन योजना ये 28 अगस्त 2014 को लॉन्च हुआ था और इसका मोटो क्या था? मेरा खाता भाग्य विधाता, ये था मोटो, मेरा खाता भाग्य विधाता। ओके, प्रधानमंत्री जन धन योजना 28 अगस्त 2014 को लॉन्च हुआ। अटल पेंशन योजना, अटल पेंशन योजना जो है ये लॉन्च कब हुआ? तो 9 मई 2015 को लॉन्च हुआ अटल पेंशन योजना।
Atal Pension Yojana, a pension scheme for citizen of India, is focused on the dash sector worker. तो किस सेक्टर वर्कर पे ये फोकस था अटल पेंशन योजना? चार ऑप्शंस दिए हैं, क्या होगा राइट आंसर? अटल पेंशन योजना जो है भारत के नागरिकों के लिए एक पेंशन योजना डैश क्षेत्रों के श्रमिकों पर केंद्रित है। तो जितने भी अनऑर्गेनाइज्ड जो हैं, अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर के वर्कर्स हैं, उन पे ये फोकस्ड था। नेक्स्ट है which scheme has been proposed for development of state roads along coastal border areas including connectivity of non major port and major port. तो यहाँ पर आपको क्या होगा राइट आंसर? कौन सा ये स्कीम है? गैर प्रमुख बंदरगाहों और प्रमुख बंदरगाहों की कनेक्टिविटी सहित तटीय सीमा क्षेत्रों के साथ राज्य सड़कों के विकास के लिए कौन सी योजना प्रस्तावित की गई थी? तो राइट आंसर क्या होगा? सागरमाला परियोजना। ओके, सागरमाला परियोजना यहाँ पे राइट आंसर है। सागरमाला जो ये परियोजना है, प्रोजेक्ट है, ये कब लॉन्च हुआ? तो 31 जुलाई 2015 को लॉन्च हुआ था। कब? 31 जुलाई 2015 को। नेक्स्ट है सेतु भारतम। सेतु भारतम ये लॉन्च किसने करा? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। कब? 4 मार्च 2016 को, at a budget of 102 billion with an aim to make all national highway free of railway crossing by 2019। तो सेतु भारतम को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 4 मार्च 2016 को 102 बिलियन के बजट में लॉन्च किया गया था, जिसका उद्देश्य 2019 तक सभी राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे क्रॉसिंग से मुक्त बनाना था। नेक्स्ट है Sukanya Samriddhi Yojana. Account can be opened by the parents of a girl child और legal guardians any time before the girl girl child attains dash. तो सुकन्या समृद्धि योजना खाता जो है बालिका के माता-पिता या कानूनी अभिभावकों द्वारा बालिका के डैश होने से पहले कभी भी खोला जा सकता है। तो मिनिमम कितना एज चाहिए यहाँ पर, कितना होना चाहिए? तो 10 इयर्स ऑफ एज होगा यहाँ पर राइट आंसर। ठीक है, ये कब लॉन्च हुआ सुकन्या समृद्धि योजना अकाउंट? 22 जनवरी 2015 को। ठीक है, 22 जनवरी 2015। नेक्स्ट है the age of the subscriber under Atal Pension Yojana should be between dash. Atal pension Yojana के तहत जो सब्सक्राइबर हैं की उम्र कितनी होनी चाहिए? तो कितना होना चाहिए, उम्र कितना होना चाहिए? तो 18 से 40 वर्ष होना ही होना चाहिए। ओके, 18 से 40 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है which scheme was launched by the government of India for creation of self employment opportunities for unemployed educated youth. बेरोजगार शिक्षित युवाओं के लिए स्वरोजगार के अवसरों के निर्माण के लिए भारत सरकार द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई थी? वो कौन सा योजना था जो शुरू किया गया था? तो क्या होगा राइट आंसर? करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर प्रधानमंत्री रोजगार योजना, ये शुरू किया गया था, प्रधानमंत्री रोजगार योजना।
नेक्स्ट है, किस योजना के तहत गरीबी रेखा के नीचे जो यानी कि बीपीएल परिवारों को 5 करोड़ एलपीजी कनेक्शन प्रदान किए गए? Under which scheme 5 crore LPG connections were provided to below poverty line families. तो क्या होगा यहाँ पे राइट आंसर? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत मिला था ये, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना जो है ये कब लॉन्च हुआ? 1 मई 2016 को लॉन्च हुआ, 1 मई 2016। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये कब लॉन्च हुआ? 22 जनवरी 2015 को लॉन्च हुआ। दोनों इंपॉर्टेंट है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कब लॉन्च हुआ? 22 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट है, there is no requirement to maintain any minimum balance in dash accounts. तो डैश खाताओं में कोई न्यूनतम शेष राशि बनाए रखने की आ, कोई आवश्यकता नहीं है। ये किस योजना में था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? प्रधानमंत्री जन धन योजना। ओके, प्रधानमंत्री जन धन योजना। In which year was Swarna Jayanti Gram Swarozgar Yojana launched in India? तो भारत में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो उस वर्ष का नाम क्या है, कौन से वर्ष शुरू किया गया था स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना? तो 1999 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, 1999 में लॉन्च किया गया था स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। नेक्स्ट है अंत्योदय अन्न योजना। तो अंत्योदय अन्न योजना ये कब लॉन्च हुआ था, किस वर्ष शुरू की गई थी अंत्योदय अन्न योजना? तो यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर? करेक्ट आंसर होगा 2000 में लॉन्च हुआ अंत्योदय अन्न योजना। नेक्स्ट है what is the objective of the Deendayal Antyodaya Yojana. तो दीनदयाल अंत्योदय योजना का उद्देश्य क्या था, ऑब्जेक्टिव क्या था? तो यहाँ पर आपको देखना है ऑप्शन और बताना है कि ऑब्जेक्टिव क्या हो सकता है इस योजना के तहत, दीनदयाल अंत्योदय योजना के तहत। ये था helping, helping the poor by helping the poor by providing skill training. Okay, ये था इसका main objective. Okay, helping the poor by providing skill training. Next है in which of the following states was the Antyodaya Anna Yojana launched first. तो निम्नलिखित में से किस राज्य में अंत्योदय अन्न योजना सबसे पहले शुरू की गई थी? तो सबसे पहले किस राज्य में शुरू किया गया था ये योजना? तो इसका करेक्ट आंसर होगा राजस्थान। राजस्थान में सबसे पहले ये लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है कि under the Antyodaya Anna Yojana up to what quantity of rice and wheat can be purchased at a subsidised cost. Okay, तो अंत्योदय अन्न योजना के तहत रियायती मूल्य पर कितनी मात्रा में चावल और गेहूं खरीदा जा सकता है? तो राइट आंसर क्या होगा? 35 केजी।
नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में, किस राज्य ने अक्टूबर 2021 में मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना की शुरुआत की? तो कौन सा वो स्टेट था जिसने लॉन्च किया था मुख्यमंत्री राशन आपके द्वार योजना इन अक्टूबर 2021? तो ये किया था किसने? मध्य प्रदेश सरकार ने। ओके, मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना वाज लॉन्च्ड इन, कब शुरू हुआ था, कब लॉन्च किया गया था स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना को? तो 1999 में लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है which of the following is an employment generation programme in India. निम्नलिखित में से कौन सा भारत में रोजगार सृजन कार्यक्रम है? एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम, इसके तहत एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। तो स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, ओके, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is a housing scheme for rural people. निम्नलिखित में से कौन ग्रामीण गरीबों के लिए आवास योजना है? तो housing scheme for the rural poor, तो राइट आंसर क्या होगा? प्रधानमंत्री ग्राम आवास योजना, प्रधानमंत्री ग्राम आवास योजना ये है। नेक्स्ट देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना, ये स्कीम कब लॉन्च हुआ? 25 जून 2015 को लॉन्च हुआ था प्रधानमंत्री आवास योजना। मिशन पोषण अभियान ये कब लॉन्च हुआ? 8 मार्च 2018 को। मिशन शक्ति ये कब लॉन्च हुआ? 1 अप्रैल 2022 को। मिशन वात्सल्य ये कब लॉन्च हुआ? 1 अप्रैल 2022 को। National health mission, national health mission ये कब लॉन्च हुआ? अप्रैल 2005 को। प्रधानमंत्री Ayushman Bharat health infrastructure mission ये लॉन्च हुआ था 25 अक्टूबर 2021 को। प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना 2003 में लॉन्च हुआ। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना ये 9 मई 2015 को लॉन्च हुआ। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना ये 8 मई 2015 को लॉन्च हुआ था। अटल पेंशन योजना ये 9 मई 2015 को लॉन्च हुआ था। तो ये वो स्कीम है, ये यो योजना है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है जल शक्ति अभियान, ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने लॉन्च किया था 22 मार्च 2021 को, जल शक्ति अभियान। जीवन, आ, सॉरी, जल जीवन योजना, जल जीवन योजना जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने लॉन्च किया था 15 अगस्त 2019 को। तो ये रहे योजना एंड स्कीम से रिलेटेड, क्योंकि अभी जो देखा गया है एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जा रहा है वो इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा जा रहा है। वैसे मैंने गवर्नमेंट स्कीम से रिलेटेड एक और वीडियो बनाया था पहले, उसको भी आप देख लें। अब देखिए नेक्स्ट शिफ्ट वाले में कितने क्वेश्चन आते हैं इस वीडियो से। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जो है ऑल द बेस्ट.